अगर एयरफोर्स ज्वाइन करना है तो फौजी बनकर दिखाओ, वरना घर जाकर बेलन चलाओ।
दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel mister filmy पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे janhavi Kapoor की फर्स्ट बायोपिक फिल्म, जिसमें janhavi Kapoor ने Gunjan Saxena का रोल निभाया है। Gunjan Saxena Indian air force में हेलीकॉप्टर पायलट थीं। वे उन्नीस सौ चौरानवे में एयरफोर्स ज्वाइन की थी और उन्नीस सौ निन्यानवे के कारगिल युद्ध की हिस्सा थी। इंडिया की वह फर्स्ट वुमेन थी जो कारगिल युद्ध में शामिल हुई थी। वह भारतीय वायुसेना की फ्लाइट लेफ्टिनेंट श्री विद्या राजन के साथ दो महिलाओं में से पहली हैं जिन्होंने युद्ध क्षेत्र में प्रवेश किया। वे इंडियन एयरफोर्स में चीता हेलीकॉप्टर की पायलट थीं।
दादा मुझे पायलट बनना है।
लड़कियाँ पायलट नहीं बनती।
देखो प्लेन लड़का उड़ाए या लड़की, दोनों को पायलट ही बोलते हैं।
फ्लाइंग ऑफिसर Gunjan Saxena 24 साल की थी जब उन्होंने कारगिल युद्ध के दौरान उड़ान भरी थी और वे श्रीनगर में तैनात थी। कारगिल युद्ध में वे ऑपरेशन विजय के हिस्से के रूप में काम की। उन्हें दुश्मनों की पोजीशन मैपिंग और निगरानी के लिए अहम भूमिका सौंपी गई थी। उन्हें 13,000 से 18,000 के फीट की ऊंचाई और दुश्मनों की गोलाबारी के साथ अस्थायी लैंडिंग मैदानों से निपटना पड़ा और वो अपना काम बहुत अच्छे तरीके से निभाई थी। वह 10 पायलटों में से एक थी और श्रीनगर में एकमात्र महिला पायलट थी। वे इंडियन एयरफोर्स में पायलट के रूप में उन्नीस सौ छियानवे से 2004 तक सर्विस में रहीं।
बेटा जो लोग मेहनत का साथ नहीं छोड़ते, किस्मत कभी उनका हाथ नहीं छोड़ती।
Gunjan Saxena The Kargil Girl film को 12 अगस्त 2020 को नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ किया गया था। यह एक बायोग्राफिकल फिल्म है। इस फिल्म को आईएमडीबी पे 5.2 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली हुई है। इस फिल्म का रनिंग टाइम 112 मिनट का है। इस फिल्म को धर्मा प्रोडक्शन और जी स्टूडियो के बैनर तले बनाया गया था। इस फिल्म को Sharan Sharma ने डायरेक्ट किए हैं। यह उनकी पहली डायरेक्ट की हुई फिल्म है। इस फिल्म को प्रोड्यूस करण जौहर, जी स्टूडियो और अपूर्वा मेहता ने किए हैं। इस फिल्म के लेखन का काम निखिल मल्होत्रा और Sharan Sharma ने किए हैं। हम बात कर लेते हैं इस फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में। तो इस फिल्म में हमें नजर आए थे janhvi Kapoor, रीवा अरोड़ा, पंकज त्रिपाठी, अंगद बेदी, मानव, विनीत कुमार सिंह और चंदन के आनंद। अब हम जान लेते हैं इस फिल्म के म्यूजिक एल्बम के बारे में। तो इस फिल्म में 25 मिनट के टोटल लेंथ के 7 गाने रखे गए थे। इन सभी गानों में अपना म्यूजिक दिए थे अमित त्रिवेदी ने और फिल्म के गानों को लिखा था कौशर मुनीर ने।
तुम कारगिल जा रही हो। इस वक्त देश को अपने बेस्ट पायलट्स की जरूरत है। जय हिंद।
जय हिंद सर।
अब हम जान लेते हैं इस फिल्म से जुड़ी बहुत सारी unknown facts के बारे में। तो फैक्ट नंबर 1, पहले इस फिल्म का नाम The Kargil Girl रखा गया था, लेकिन बाद में इसे चेंज करके Gunjan Saxena The Kargil Girl रख दिया गया। Fact number 2, Indian air force ने सीबीएफसी, नेटफ्लिक्स और धर्मा प्रोडक्शन को एक पत्र भेजा। पत्र में कहा गया कि धर्मा प्रोडक्शन ने भरोसा दिलाया था कि युवाओं लोगों को वायुसेना में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित करेगी यह फिल्म, लेकिन फिल्म में इंडियन एयरफोर्स को नेगेटिव फेस दिखाया गया है।
Fact number three, Janhvi Kapoor को फिल्म में अपना वेट कम करते हुए दिखाया गया है। रियल में भी janhavi Kapoor को इस फिल्म में काम करने से पहले अपना वेट को कम करना पड़ा था। फैक्ट नंबर फोर, यह फिल्म Gunjan Saxena के जीवन से प्रेरित है, जो कारगिल युद्ध में पहली भारतीय महिला वायुसेना पायलट थीं। नंबर फाइव, इस फिल्म को 13 मार्च 2020 को ही रिलीज़ किया जाना था, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इस फिल्म को 12 अगस्त 2020 को नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ किया गया। Fact number six, Janhvi Kapoor film के एक सीन में राम लखन फिल्म के song my name is Lakhan पे डांस करती। यह सॉन्ग उनके चाचा अनिल कपूर पर फिल्माया गया है। नंबर सेवन, संजय कपूर और महीप कपूर की बेटी सियाना कपूर ने Gunjan Saxena की बायोपिक में सहायक निर्देशक के रूप में काम किया है, जिसमें उनके कजिन janhavi Kapoor ने मुख्य भूमिका निभाई है। नंबर एट, यह janhavi Kapoor की तीसरी फिल्म है। वे धड़क फिल्म से बॉलीवुड में डेब्यू की थी। फैक्ट नंबर नाइन, जब फिल्म का ट्रेलर आउट हुआ तो धर्मा प्रोडक्शन का नाम गायब था। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद बॉलीवुड में नेपोटिज्म पे बहुत बवाल हुआ था, इसलिए फिल्म में कोई इफेक्ट न पड़े, इसलिए ट्रेलर में उनका नाम गायब था। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी भी फिल्म के Box office performance और अनसुनी बातों को जानना हो तो उस फिल्म का नाम हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तब तक धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।